Hello everyone, good morning. This is Mithilesh and welcome back to the class of Ingenious Physics. So जैसा कि आप जानते हो कि भाई हम लोग आज से स्टार्ट कर रहे हैं फिजिक्स का पहला class from class 9 to 12। तो ये वीडियो जो है बेसिकली Class 9th के बच्चों के लिए है जो कि सीबीएसई बोर्ड में पढ़ते हैं, right. So this video is specifically for those student who are in CBSE board. तो चलिए हम लोग यहाँ पे एनसीईआरटी में क्या करेंगे, लाइन बाय लाइन एनसीईआरटी को गो थ्रू करेंगे। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनको लगता है कि एनसीईआरटी में यार कंटेंट में दम नहीं है, but let me tell you NCERT में सारी बातें दी गई है, बट डेफिनेटली आपको एक ट्यूटर की ज़रूरत वहाँ पड़ती है उस चीज़ को समझने के लिए। तो चलिए वन बाय वन हम लोग यहाँ पे शुरुआत करते हैं। So for class 9, so this is the first chapter that is motion. तो चलिए हम लोग जानते हैं मोशन के बारे में और इसके अलावा जो भी रिलेटेड टॉपिक है उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। So let us begin right now. So in our daily life we see some object at rest and other at motion. देखो यहाँ पे दो वर्ड्स हमारे सामने आती है, rest and motion. I will just focus on each and every keywords, right. आपको उन कीवर्ड्स पे थोड़ा सा ध्यान देने की जरूरत है। तो भाई हम जानते हैं कि भाई हमारे आसपास में जो चीज़ें रखी हुई है या तो वो रेस्ट में है या तो वो मोशन में है। यार मैं यहाँ बैठा हूँ भाई रेस्ट में हूँ, राइट। आप जानते हो कि रोड पे अगर कोई व्हीकल चल रही है तो वो मोशन में है, राइट। कुछ दिन पहले चंद्रयान 3 का लॉन्च हुआ था, ठीक है। तो भाई अब भाई वो अर्थ से मून तक गया तो वो मोशन में था, राइट। तो इस तरीके से अगर हम अपने आसपास देखें तो बहुत सारी चीजें रेस्ट में है। आप जिस टेबल में बैठ करके स्टडी करते हो वहां बुक रखी है वो रेस्ट में है। आप जिस बॉटल में पानी भर के पीते हो भाई वो बॉटल रेस्ट में है। यार मैक्सिमम चीजें हमारे आसपास घर के अंदर जो है वो क्या है, रेस्ट में है। घर के बाहर भी देखेंगे तो बहुत सारी चीजें रेस्ट में हम लोग को मिलती है। स्कूल का बिल्डिंग, आप डेली स्कूल जाते हो my dear, आपको स्कूल वहीं का वहीं मिलता है। जिसे रोड से आप जाते हो वो road that is also at rest, material का बना हुआ है। जिस दुकान से डेली आप नाश्ता पैक कराते हो वो भी रेस्ट में है, राइट। तो बहुत सारी चीज़ें रेस्ट में है, बहुत सारी चीज़ें मोशन में है। तो हम लोग जानेंगे कि ये रेस्ट और मोशन क्या होता है, right. And let me make it clear that जो भी मैं यहाँ पे डिक्टेट करूँ, please you have to just note it down, right. उसको आप नोट डाउन करोगे तो आपको बहुत ज़्यादा ईजी हो जाएगा और साथ साथ आपका नोट्स बनते चला जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। So in everyday life we see some object at rest and other in motion, like bird fly, right? Bird fly, fish swim, and uh, blood flows through veins and arteries, and the car moves, atom, molecule, planet, stars, galaxies, all are in motion. यार मतलब छोटे से छोटा चीज की बात करें या बड़े से बड़ा गैलेक्सीज अगर हम लोग ले लें तो भाई वो हमको पता चलता है वो मोशन में है। We often uh, perceive an object to be in motion where its position changes with time. यहाँ पर एक वर्ड आ रहा है, यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है, position, right. Position changes with time, right. तो इस चीज को हम लोग समझेंगे। तो देखो पोजीशन का जनरल मीनिंग होता है लोकेशन।
पोजीशन का जनरल मीनिंग क्या है? लोकेशन। आप जैसे मान लो आप कहीं घूमने जाते हो और अपने दोस्त को बुलाते हो कि भाई हाँ भाई आप इस लोकेशन में चले आओ, तो आप पूरा बताते हो ना कि भाई इस पर्टिकुलर लोकेशन में इस ये जगह नाम है, ठीक है, लाइक, uh, फुटबॉल ग्राउंड में आना है, राइट कॉर्नर पे खड़े हैं, कहाँ पर खड़े हैं, यहाँ पे कोल्ड ड्रिंक की शॉप है, वहाँ पर हम लोग खड़े हैं। तो इस तरीके से आप क्या बता रहे हो अपने दोस्त को, अपना पोजीशन बता रहे हो। अगर वो पोजीशन बदलेगा तभी हम बोलेंगे ऑब्जेक्ट क्या है, मोशन में है। डेफिनेशन में आएँगे, बट हम लोग यहाँ पे जो भी थ्योरी लिखी है उसको समझते हैं। However, uh, there are situations where motions are, uh, inferred through indirect evidence. For example, we infer the motion of air by observing the movement of dust and movement of leaves and the branches of trees, right? So what causes the phenomena of sunrise, sunset, changing the season? मतलब ये सारी चीज़ें जो हो रही है, हम देखते हैं कि भाई पेड़ में जो पत्ते लगे हैं उसका, आ, थोड़ा सा फड़फड़ाना, राइट, जिसको हम लोग बोलते हैं भाई short movement of the leaves, movement of leaves. Apart from that हम जानते हैं कि जब किसी अंधेरे रूम में हम आते हैं और कहीं एक दीवार में छोटी सी छेद है या जो वेंटिलेटर लगा होता है, वेंटिलेशंस होते हैं, राइट, उससे क्या है, थोड़ा सा अगर रे सन का रे इनडायरेक्ट रे आ रही है तो हमें वहाँ क्या दिखता है, डस्ट पार्टिकल्स दिखते हैं, राइट। तो वो जो डस्ट पार्टिकल्स है वो हमको मूव होता दिखता है, कितना छोटा सा रहता है बट उसमें भी मूवमेंट है, वो भी मोशन में है, राइट। तो कुछ चीजें हम लोग आराम से यहाँ पे देख पाते हैं। So it is due to the motion of the earth, it is true that why it is true, okay, if it is true, why don't we directly perceive the motion of the earth? Simple सी बात यहाँ पर ये बड़ा ही इंटरेस्टिंग यहाँ पे माइंड प्रोवोकिंग क्वेश्चन, अ, पिक किया गया है कि हम जानते हैं कि सन जो है हमको मूव होता दिखता है, राइट, अ, मून भी भाई अर्थ के चारों ओर रिवॉल्व होता दिखता है। आज के डेट पे तो हमें रियलिटी पता है क्या है, बट यहाँ पे ये सवाल है कि हम जब अर्थ पे है तो हमें अर्थ मूव होता हुआ क्यों नहीं लगता है। इसका मैं बहुत सिंपल सा आंसर दे देता हूँ। अर्थ जिस स्पीड से स्पिन कर रही है उस स्पीड से हमारा बॉडी भी स्पिन कर रहा है। अर्थ जिस स्पीड से सन के चारों ओर घूमती है उस स्पीड से हमारा बॉडी भी सन के चारों ओर घूम रहा है। सिंस जब अर्थ का वेलोसिटी और ऑब्जेक्ट मतलब जो भी पर्सन है, अगर हम अपनी बात करें तो हमारा वेलोसिटी एक दूसरे के इक्वल है, एग्जैक्टली इक्वल है, इसीलिए हमें पता नहीं चलता है अर्थ के मूवमेंट के बारे में। यही कारण है बहुत पुराने जमाने में यह सोचा गया था कि अर्थ रुका हुआ है, बाकी सारे प्लैनेट मूव कर रही है, बट आज की डेट में हम जानते हैं सन एक सेंटर पे है, बाकी सारे प्लैनेट उसके चारों ओर रिवॉल्व कर रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पे सिंपल सा क्वेश्चन है और इसका आंसर मैंने आपको दिया है। अब यहाँ पर आते हैं नेक्स्ट पैराग्राफ में। An object may appear to be moving for one person and stationary for some another. बड़ा ही इंटरेस्टिंग सा बात है। कोई एक ऑब्जेक्ट यार रुका भी लग रहा है लेकिन मूव होता हुआ भी लग रहा है, कैसे? यहाँ बोला है an object may appear to be moving for one person and stationary for some other. एक पर्सन के लिए एक ऑब्जेक्ट रुका हुआ है और वही ऑब्जेक्ट दूसरे पर्सन के लिए मूव कर रहा है, ये कैसे है? चलिए मैं आपको एक सिंपल सा एग्जांपल देता हूँ। अगर मान लो कि अगर आप कहीं ट्रेवल कर रहे हो अपने फ्रेंड के साथ में, राइट, आप बस में बैठे हो, तो आप जानते हो बस में बैठे हुए दो लोग एक दूसरे के रिस्पेक्ट में, एक दूसरे के सापेक्ष में रुके हुए हैं, आसानी से वो बात कर पाते हैं, राइट। तो लेकिन अगर कोई पर्सन बस के बाहर खड़ा है ऐसे करके देख रहा है आपको, आप देखते हो जब भी बस गुजरती है तो बहुत सारे लोग जो है जो बस का वेट कर रहे होते हैं, या फिर वैसे शॉप जो आउटसाइड, मीन्स रोड के बगल में होते हैं, बहुत सारे लोग ऐसे देखते हैं अच्छा बस जा रही है, बढ़िया है। तो भाई बात यह है कि जो बस के बाहर जो बंदा है वो खुद रेस्ट में, लेकिन उसके हिसाब से पैसेंजर जो है वो आगे मूव होता दिख रहा है, राइट। लेकिन बस के अंदर जो दो पैसेंजर है वो एक दूसरे के लिए रेस्ट में है। So that is the thing. So यहाँ एक छोटा सा एग्जाम्पल आपको दिया गया है। For the passenger in a moving bus the road side trees appears. यहाँ पे ट्री का एग्जाम्पल दिया गया, हम लोग इसी को डिस्कस करेंगे, right. For the passenger in a moving bus the road side trees appears to be moving backward. जब बस आगे जाती है तो हमें पेड़ क्या लगता है, पीछे की ओर जा रही है, right. A person standing on a roadside perceives the bus along with the passengers as moving. Road के किनारे जो पर्सन खड़ा है उसको क्या लगता है, उसको लगता है कि उसको दिखता है भाई कि बस और बस में बैठ बैठा जो पैसेंजर है वो आगे की ओर बढ़ रहा है। So however a passenger inside the bus sees his fellow passenger, जो मैं एग्जांपल दे रहा था, एक पैसेंजर वो अपने बगल में बैठे हुए पैसेंजर को कैसा मिलता है, वो भाई रेस्ट में है। तो यार दो सीट है, एक दूसरे के रेस्पेक्ट में क्या है, वो रेस्ट में है। What do these observation indicate, ये क्या इंडिकेट कर रहा है कि बस में बैठा हुआ एक पर्सन भाई हमारे लिए तो रेस्ट में था लेकिन दूसरे के लिए मोशन में था। फिर से आप ध्यान से सुनना, बस में बैठा हुआ एक पर्सन हमारे लिए तो रेस्ट में था क्योंकि हम भी बस में बैठे हैं, लेकिन जो पर्सन बस के बाहर है उसके लिए वो पर्सन क्या है, मोशन में था। इसीलिए यहाँ पर ये बात कही गई है जो आपको ध्यान पे रखनी है, that an object may appears to be moving for one person and stationary for other person. So I hope ये थोड़ा सा आपको बेसिक यहाँ पे आइडिया हो गया होगा। तो चलिए अब हम लोग आगे प्रोसीड करते हैं। मोस्ट मोशंस आर कॉम्प्लेक्स, बड़ा ही सिंपल सा यहाँ पे बात किया गया है, मोस्ट मोशंस आर कॉम्प्लेक्स, क्योंकि हमें मोशंस जो है लगता है कि बहुत सिंपल है, बट रियल लाइफ में Motion एक साथ में दो तीन Motion रेगुलरली होते रहता है। Some object may move in a straight line, some object move in a straight line, others may take a circular path. कुछ ऑब्जेक्ट सीधे रास्ता में चलती है तो कुछ ऑब्जेक्ट सर्कुलर पाथ में चलती है। तो भाई यहाँ पर ये जो स्ट्रेट लाइन में जाने वाला ऑब्जेक्ट है जिसका Motion होगा, इसको हम लोग बोलेंगे रेक्टिलीनियर Motion, राइट। और जो हमारा सर्कुलर पाथ को फॉलो करेगा we will call that as a circular motion, ठीक है। सो सब में रोटेट, रोटेशन का मतलब ऐसा होता है यार स्पिनिंग, आप जानते हो ना बॉल को लेकर ऐसे घुमाते हैं हम लोग, वो स्पिन हो गया, राइट। सो उसको रोटेशन बोलते हैं। Some may rotate and few others vibrate. यहाँ पे और एक वर्ड आ रहा है rotate and there is another vibrate. आपने क्लास में बहुत बार किया होगा वाइब्रेशन वाले चीजों को। एक स्केल लेते हैं, डेस्क पे रखते हैं और ऐसे करके इसको ऊपर की तरफ हम लोग मूव कराते हैं तो गन करके आवाज आती है, तो वो हो गया vibrate, right. There may be situations involving the combination of this. ऐसा भी सिचुएशन आएगा जहां पे ये चार में से हो सकता है किसी दो का इन्वॉल्वमेंट हो। In this chapter we will first learn to describe the motion of an object along the straight line. पहले हम लोग यहाँ पे जानेंगे इस चैप्टर में कि स्ट्रेट लाइन Motion के बारे में डिटेल में जानकारी लेंगे। We shall also learn to express such motion through simple equations and graph. ये जो आपका लीनियर Motion है, स्ट्रेट लाइन Motion है, इसके लिए हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, कुछ सिंपल इक्वेशंस पढ़ने वाले हैं और कुछ ग्राफ को भी यहाँ पे हम लोग कवर अप करने वाले हैं। हम लोग ग्राफ को भी स्टडी करेंगे और यहाँ पर जो सिंपल इक्वेशंस है उसको भी हम लोग यहाँ पे क्या करने वाले हैं, कवर अप करने वाले हैं। Later we shall discuss way of describing circular motion. फिर हम लोग डिस्कस करेंगे किसके बारे में, सर्कुलर Motion के बारे में। So let me make it clear that इस चैप्टर में हम लोग स्ट्रेट लाइन के बारे में डिटेल में जानकारी लेंगे, स्ट्रेट लाइन Motion जिसको रेक्टिलीनियर Motion भी बोलते हैं, और उसके कुछ सिंपल इक्वेशंस होंगे, ग्राफ होंगे। इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे सर्कुलर Motion के बारे में। तो ये हमारा बेसिक था इंट्रोडक्शन, राइट। अगर आप एनसीईआरटी को लाइन बाय लाइन पढ़ो एंड डेफिनेटली अगर आपके पास कोई भी एक पर्सन हो जो उसको एक्सप्लेन कर दे, then NCERT से बेस्ट बुक तो फिर आपको कुछ मिलेगा ही नहीं, राइट। तो let me make it clear, NCERT is very concise and important for your examination. And yes, अगर आप चाहते हो अदर बुक को फॉलो अप करना, खुद से रीड करना, तो आप कर सकते हो। जो भी बच्चे सीबीएसई बोर्ड में हैं उनके लिए एस चंद पब्लिकेशन की जो बुक है वो बेस्ट होती है, आप उसको गो थ्रू करें, राइट। सो ये हमारा था बेसिक इंट्रोडक्शन यहाँ पर, ठीक है। तो इसके बाद हम लोग आ जाते हैं यहाँ पर डिस्क्राइबिंग Motion के बारे में, राइट। आज हम लोग का इंट्रोडक्टरी क्लास है तो बहुत ज़्यादा हम लोग यहाँ पर डिस्कस नहीं करेंगे, हम लोग यहाँ पे छोटे-छोटे बातों को सिर्फ डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट क्लास से हमारा टॉपिक जो है थोड़ा सा एडवांस लेवल पर चलेगा, राइट। तो अब यहाँ पर जैसे डिस्क्राइबिंग Motion में अब हम लोग को यहाँ पे कुछ चीज़ें लिखी हुई है, तो यहाँ से भी हमको कुछ कीवर्ड मिलेगा। क्या मिलेगा चलिए देखते हैं।
We describe the location. Location का मतलब मैंने क्या बताया था आपको? लोकेशन मतलब पोजीशन, कि ऑब्जेक्ट एग्जैक्टली कहां पर है, right. Location of any object by specifying the reference point. बोलोगे सर ये तो बड़ा भारी भारी वर्ड आ जा रहा है, कैसे काम बनेगा यार? एक बार लोकेशन है, फिर रेफरेंस पॉइंट है, आपने बताया लोकेशन भी तो एक पॉइंट ही है, तो भाई ये दोनों में क्या डिफरेंस है, इसके बारे में हम लोग आज ही इसको डिस्कस करेंगे। That's why हम लोग ये छोटा सा पैराग्राफ डिस्कस कर रहे हैं यहाँ पे। Let us understand by, uh, this by an example. Let us assume that school in a village is 2 kilometer north of a rail of the railway station, right? We have specified the position of a school with respect to the railway station. हमने क्या बताया कि रेलवे स्टेशन जो है उससे 2 किलोमीटर के नॉर्थ साइड में है हमारा क्या, ये स्कूल का location. In this example the railway station is the reference point. मतलब यह है कि हम स्टार्ट कहां से कर रहे हैं वो हमारा रेफरेंस पॉइंट है, वो हमारा मेजरमेंट के लिए रेफरेंस पॉइंट है, right. We could have also chosen other reference point according to our convenience. क्या हम अलग-अलग रेफरेंस पॉइंट सिलेक्ट कर सकते हैं? The answer is yes. इसको आपको हायर क्लास में सिखाया जाएगा कि आप दूसरा रेफरेंस पॉइंट कैसे करके सिलेक्ट कर सकते हो, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। We could have also chosen, ये तो हो गया है। Therefore to describe the position of an object we need to specify reference point called origin. अब आपको शायद याद आ रहा होगा कि सर मैथ में शायद हमने ओरिजिन के बारे में पढ़ा है, राइट। तो अगर आपको जानकारी है तो अच्छी बात है, नहीं है तो मैं आपको थोड़ा सा डिटेल यहाँ दे देता हूँ। हम यहाँ पे ऐसे करके एक्सेस बनाते हैं। आप जानते हो कि हमारे पास दो लाइन होंगे जो कि एक्स एक्स डैश करके लिखते हैं और एक यहाँ से ऐसे लिखते हैं हम लोग y y dash, right. This is y and this side y y dash, right. तो ये हमारा कोऑर्डिनेट सिस्टम हो गया, ये हमारा क्या हो गया, कोऑर्डिनेट सिस्टम हो गया, ठीक है। सपोज that if अगर कोई एक ऑब्जेक्ट इस पर्टिकुलर लोकेशन पर है, let us mark this as A, और इसका ओरिजिन क्या होगा, ये जो आप देख रहे हो ओरिजिन ओ को, ओ से मैंने डिनोट कर दिया। तो यहां पर ये ओरिजिन हमारा क्या काम करेगा, ये काम करेगा किसका, रेफरेंस पॉइंट का, आरपी का रेफरेंस पॉइंट जो आपने यहां पर देखा है, ये हमारा क्या है, रेफरेंस पॉइंट है। तो कभी भी आप मेजरमेंट करते हो तो ओरिजिन से ही करते हो, राइट। और लोकेशन और पोजीशन, ऑब्जेक्ट जिस जगह पर है, ऑब्जेक्ट जिस जगह पर है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, उसका लोकेशन या पोजीशन, ठीक है। तो ये हमारा बेसिक हो गया फिलहाल आज के लिए। तो मैं आपको बहुत ज़्यादा लेंथी वीडियो तो नहीं है, बहुत सिंपल वे में, कंसाइज वे में मैं आपको वीडियोस, अ, प्रोवाइड करता रहूँगा, क्योंकि ये जो क्लासेस है ये आपको डेली मिलने वाली है। So always pen एंड, uh, कॉपी, uh, नोटबुक लेकर के आप रखें, जो भी चीज़ मैं इंपॉर्टेंट मार्क करूँ बताऊँ उसको आपको नोट करना है। इवन कीवर्ड्स भी जो मैं बता रहा हूँ उसको आपको नोट करना है, क्योंकि वो वही सारी चीज़ें तो हम लोगों को पढ़नी है, राइट। इसके बाद जो हमारा टॉपिक आता है motion along a straight line. इस motion along a straight line के बारे में हम लोग पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास में। एंड डेली बेसिस पे मैं आपको बता दिया करूंगा कि कौन सा टॉपिक नेक्स्ट क्लास होने वाला है, राइट। तो आज के लिए हमारा सेशन रहता है इतना ही। इसमें हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा थोड़ा सा रिवाइज करते हैं। हमने जाना रेस्ट क्या है, हमने जाना motion क्या है, डेफिनेशन नहीं लिखा है अभी तक, बट रेस्ट के बारे में हम लोगों ने थोड़ा सा समझ लिया कि जो भी चीज़ें रुकी हुई है उसको हम रेस्ट बोलते हैं, जो भी चीज़ें मूव हो रही है उसको हम क्या बोलते हैं, motion बोलते हैं। लेकिन इसका एक प्रिसाइज डेफिनेशन है, राइट। रेस्ट किसको बोलेंगे? अगर सराउंडिंग के रेस्पेक्ट में पोजीशन ना बदले तो रेस्ट में है। सराउंडिंग के रिस्पेक्ट में अगर पोजीशन बदल जाए तो वो motion में है। You can write the definition, right? I am just going to describe it. इसको मैं डेफिनेशन बता दे रहा हूँ, आप इसको नोट कर लेना, राइट। सबसे पहले हम लोग आते हैं यहाँ पे, अ, डेफिनेशन देखते हैं रेस्ट के बारे में। If any object does not change its position with respect to surrounding as well as time is known as rest, right? Now let us come to the motion. If any object changes its position or location with respect to surrounding as well as time, then the body is said to be in motion, right? आप इसको कॉपी में नोट करोगे और जो भी कीवर्ड्स है उसको भी नोट करोगे, राइट। और जो भी प्रॉब्लम आएगी आप अपने क्वेरी को चैट बॉक्स में डालना, मींस यूट्यूब में जो कमेंट सेक्शन है उसमें आप लिखना, and I will describe that in the next class, right. So I hope that, uh, most of the point is, uh, clear. So at the end, I would like to say, if you like the video, then stay tuned with the channel Ingenious Physics. Thank you and keep sharing the content with your friends. अपने दोस्तों को जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सकता है कंटेंट को आप शेयर करो और हमारे इस प्लेटफॉर्म में, अ, को ग्रो कराने के लिए डेफिनेटली आपका कंट्रीब्यूशन बहुत ज़रूरी है। आप जितना ज़्यादा जुड़ोगे, जितने ज़्यादा विद्यार्थी, जितने ज़्यादा स्टूडेंट कनेक्ट होंगे, मैं उतना मोटिवेटेड रहूँगा काम करने के लिए, because I, I have dedicated myself to work on YouTube. That's why मैं यहाँ पे Class 9 से ट्वेल्थ का फ्री में पूरा कंटेंट यूट्यूब में अपलोड कर रहा हूँ with a detail solution, with a detail explanation. बहुत ही बेहतर तरीके से आपके कॉन्सेप्ट को क्लियर यहाँ पे करूँगा। So bye bye everyone, have a good day, stay tuned with the channel Ingenious Physics. Thank you.